ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। Story name is Billionaire Husband and this story is begin from chapter 38 to 40 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। अब तक आपने पढ़ा। थोड़ी ही देर में विद्युत धारा दोनों के कपड़े फर्श पर थे और अब दोनों के बीच से हवा गुजरने की भी जगह नहीं थी। विद्युत ने धारा के होठों पर एक लंबा स्मूच किया और उसकी तरफ देखते हुए दीवानगी से बोला, धारा, जब पहली बार हमारे बीच ये हुआ था तब मैं नहीं चाहता था कि तुम मेरा चेहरा देखो या मुझे पहचानो, क्योंकि तब मेरे दिल में तुम्हारे लिए सिर्फ नफरत और गुस्सा था, लेकिन आज जब हमारे बीच ये हो रहा है तो मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी नज़रें सिर्फ मुझ पर हों और तुम मुझे महसूस करो, मेरे प्यार को महसूस करो। साथ ही इस मोमेंट पर मैं तुम्हारा कंसर्न भी चाहता हूँ, चाहता हूँ कि इस पल में तुम मेरा पूरा पूरा साथ दो। अब आगे, विद्युत प्लीज नाइट बल्ब बंद कर दो, मुझे शर्म आ रही है, धारा ने अपना चेहरा दूसरी तरफ करते हुए विद्युत से कहा। अच्छा जी, और जब किस करके मुझे बहकाया तब शर्म नहीं आई, अब लाइट तो बंद नहीं होगी मैडम, तो तुम शर्माओ और मैं प्यार करता हूँ, विद्युत ने रोमांटिक वे में धारा की तरफ देखते हुए कहा और उसके होठों को अपने होठों की गिरफ्त में लेते हुए अगले ही पल उसे अपना बना लिया और पहली रात धारा को जानवरों की तरह नोच लेने वाला विद्युत आज अपने हर मूवमेंट से धारा को अपने प्यार का एहसास दिला रहा था। थोड़ी देर में विद्युत धारा के होठों को किस करना छोड़कर उसके गर्दन और क्लीवेज पर केस करने लगा। विद्युत के दोनों हाथ धारा के सीने पर थे और धारा विद्युत को अपने इतने करीब महसूस करके लगातार विद्युत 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 बोले जा रही थी। नाइट लैंप की हल्की सी रोशनी में विद्युत धारा एक दूसरे को प्यार करने में खोए हुए थे। काफी देर बाद धारा थक कर सो गई पर विद्युत उसे प्यार करने में लगा रहा। अगली सुबह विद्युत काफी देर तक सोया रहा, वरना इस समय तो वह जिम चला जाता था। उसकी नींद तब खुली जब उसके चेहरे पर पानी के कुछ छींटे पड़े, क्योंकि धारा अभी अभी नहाकर आई थी और उसके गीले बाल सुलझा रही थी। विद्युत नींद से उठते हुए बोला, तुम मुझसे पहले उठ गई। हाँ, वह विधान जग गया था ना, तो रीता ने मुझे बुला लिया था और जब जाग ही गई तो सोचा नहा लूं, धारा ने अपने हाथों में मॉइस्चराइजर लगाते हुए कहा। अच्छा सोचती हो, चलो नहा लेते हैं, कहते हुए विद्युत बेड से उठा और उसने धारा को अपनी बाहों में उठा लिया और उसे लेकर वॉशरूम की तरफ जाने लगा। अरे पर मैं तो नहा चुकी हूँ ना, आप नहा लीजिए, कहते हुए धारा नीचे उतरने की कोशिश करने लगी पर विद्युत ने उस पर अपनी बाहें कसते हुए कहा, हाँ तो किसने कहा था अकेले अकेले नहाने के लिए, तुम्हें सोचना चाहिए था कि रोमांटिक नाइट की मॉर्निंग भी तो रोमांटिक ही होगी, मुझे आज तुम्हारे साथ शावर लेना है, कहते हुए विद्युत धारा को अपने साथ वॉशरूम में लेकर आया और उसे बाथटब में बिठाते हुए खुद भी बाथटब के अंदर जाकर धारा को अपने ऊपर खींच लिया और उसके पहले से गीले बालों से खेलने लगा। ये कुछ ज़्यादा नहीं हो रहा है, विद्युत धारा ने झूठी नाराज़गी जताते हुए विद्युत से कहा। क्या ज़्यादा हो रहा है धारा माना कि हमारा एक बच्चा है पर रोमांस तो हमारे बीच अभी अभी शुरू हुआ है ना। और फिर मैं तो अपनी बीवी के साथ ही रोमांस कर रहा हूँ तो इसमें ना ही कुछ ज़्यादा है और ना ही कुछ गलत। कहते हुए विद्युत ने धारा का बाथरोब उतार फेंका और एक बार फिर उसे प्यासी निगाहों से देखने लगा। धारा को भी समझ में आ गया कि अब वह चाहे जितनी भी कोशिश कर ले विद्युत उसे छोड़ने वाला नहीं है। करीब वन घंटे बाद विद्युत धारा को अपनी बाहों में लेकर वॉशरूम से बाहर आया। धारा ने इस समय टावल लपेट रखा था और वह गुस्से से विद्युत को देख रही थी क्योंकि विद्युत ने उसे बहुत परेशान किया था। धारा के चेहरे पर थकान साफ़ नज़र आ रही थी पर विद्युत बहुत फ्रेश फील कर रहा था। थोड़ी देर बाद विद्युत ऑफ़िस के लिए रेडी होने लगा और अब वह रोमांटिक विद्युत से सीधा प्रोफेशनल विद्युत बन चुका था। तैयार होते होते वह ब्लूटूथ पर बात कर रहा था। रेहान, जो भी शादी का पहला मुहूर्त है उसमें ही तुम्हें विक्रम और शिवानी की शादी के सारे अरेंजमेंट करने हैं और हाँ, इस शादी में शेखावत और खन्ना फैमिली के अलावा सिर्फ़ मेरा सिक्योरिटी स्टाफ होगा और कोई नहीं। वैशाली से बात करके भी मैं खुद तुम्हें बता दूँगा, अगर उसकी छुट्टियाँ हुई तो उसके आने के सारे अरेंजमेंट तुम देख लेना। शादी जितने सिंपल तरीके से होगी उतना ही अच्छा रहेगा। रेहान माइंड it. ये बातें सुनकर तो जैसे धारा के पैरों तले ज़मीन ही खिसक गई थी। धारा जो अभी अभी रीता के पास से विधान को लेकर आई थी उसे बेड पर लेटाते हुए बोली, क्या मतलब है आपके पास इतने सारे पैसे होने का जब आप कहीं खर्च ही नहीं करते? मुझे तो लगता है इसी तरह पैसे बचा बचा कर आप इतने अमीर हो गए हैं। अरे इससे ज़्यादा पैसे तो हमारे यहाँ के लोग शादियों में खर्च कर देते हैं। मेरी और आपकी शादी तो जैसे तैसे हो गई क्योंकि तब बात दूसरी थी, लेकिन विक्रम और शिवानी की शादी में तो इतनी कंजूसी मत करिए, उन लोगों की शादी तो खुशी खुशी हो रही है, बात पैसों की नहीं है। धारा विद्युत ने धारा को समझाते हुए कहा। तो फिर क्या बात है, क्या फैमिली वाले भी इस बात के लिए मान गए हैं? जब आपकी शादी हुई तब उन्हें पता तक नहीं था कि आपकी शादी हो रही है और अब जब विक्रम भैया की शादी हो रही है तो उसमें भी आप वन रुपी खर्च करने को तैयार नहीं है। कोई बात नहीं, मैं चाचा जी से ही कह दूँगी, कम से कम तब मेरी बहन की शादी इतनी सिंपल तो नहीं होगी जितनी आप चाहते हैं। अपनी बेटी और दामाद की शादी में वह अपनी हैसियत के हिसाब से अरेंजमेंट तो कर ही लेंगे। धारा ने गुस्से से विद्युत को तोंट मारते हुए कहा। धारा, बात पैसों की नहीं है, बात है विक्रम और शिवानी की शादी जल्द से जल्द कराने की। तुम्हें तो पता चली गया होगा कि जब से महेंद्र अंकल की बेटी को विक्रम ने रिजेक्ट किया है तब से वह शिवानी के दुश्मन बन बैठे हैं। मैं ये सब शिवानी की सेफ्टी को देखते हुए ही कर रहा हूँ। अगर फिर भी तुम्हें लगता है कि मैं कंजूसी कर रहा हूँ तो तुम इस शादी का जो भी बजट डिसाइड करोगी मुझे बता देना, वह मैं विक्रम और शिवानी को अलग से दे दूंगा, विद्युत ने अपने कोट के कफलिंग सही करते हुए धारा से कहा और रेडी होकर ऑफिस के लिए निकल गया। विद्युत ने धारा को यह नहीं बताया कि महेंद्र वर्मा वाली प्रॉब्लम तो उसने कब की सॉल्व कर दी और आज महेंद्र वर्मा और सारिका ये देश छोड़कर चले भी जाएंगे, बल्कि विद्युत धारा को रणधीर खन्ना के बारे में नहीं बताना चाहता था क्योंकि शादी के इतने दिनों बाद धारा ने खुश रहना शुरू कर दिया था। ऐसे में विद्युत उसे सेफ्टी की टेंशन में नहीं डाल सकता था। दूसरी तरफ शिवानी को स्कूल में ही विक्रम का भिजवाया हुआ पार्सल मिला जो कि ऑलरेडी गिफ्ट पैक था, साथ में एक नोट भी था। कल शाम तुम्हें डेट पर नहीं ले जा पाया था, थोड़ा बिजी था, पर आज शाम तैयार रहना, अगर मेरी दी हुई ड्रेस पहनकर आओगी तो मुझे अच्छा लगेगा तुम्हारा विक्रम। विक्रम का पार्सल और यह नोट रिसीव करके शिवानी ब्लश करने लगी थी। वह शाम तक का वेट ही नहीं कर पा रही थी। अगर वह स्कूल में न होने की बजाय घर में होती तो कब का विक्रम का भेजा हुआ गिफ्ट खोलकर देख चुकी होती। जैसे तैसे शाम हुई और शिवानी अपने घर पहुंची। वह सीधा नीलिमा जी को बात कर अपने कमरे में तैयार होने गई, पर सबसे पहले उसने विक्रम का भिजवाया हुआ गिफ्ट खोला कि आखिर देखे तो विक्रम ने उसे क्या ड्रेस भिजवाए है। पर वह ड्रेस देखते ही शिवानी की आंखें फटी की फटी रह गई और वह गुस्से से बोली, विक्रम शेखावत तुम कभी नहीं सुधरोगे। तभी गिफ्ट बॉक्स के अंदर रख एक नोट पर भी शिवानी की नज़र पड़ी जिस पर लिखा हुआ था, उसे दिन वाइन रेड कलर के सलवार सूट में तुम बहुत प्यारी लग रही थी, इसीलिए तुम्हारे लिए अपनी चॉइस से भी उसी कलर की ड्रेस ली है, प्लीज़ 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 यही पहन कर आना। और यह नोट पढ़कर अपने चेहरे पर एक सार्कास्टिक स्माइल लाते हुए शिवानी बोली, तो तुम मुझे ये पहनना चाहते हो विक्रम शेखावत? अगर आज मैंने तुम्हें यही ड्रेस नहीं पहनाए ना तो मेरा नाम भी शिवानी खन्ना नहीं। थोड़ी देर बाद विक्रम की भेजी हुई गाड़ी खन्ना निवास के बाहर शिवानी का वेट कर रही थी और शिवानी के आते ही ड्राइवर ने कर विक्रम की भेजी हुई लोकेशन की तरफ ड्राइव करना शुरू कर दी। विक्रम बेसब्री से शिवानी का इंतजार कर रहा था और शिवानी थोड़ी ही देर में उसकी भेजी हुई लोकेशन पर पहुंच चुकी थी। यह एक बहुत बड़े पैलेस का गार्डन था जिसे बहुत ही ब्यूटीफुल डेकोरेट किया गया था वाइट और रेड कलर थीम के साथ, और साथ ही रोमांटिक गानों का इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक बज रहा था। यहाँ का माहौल देखने के बाद तो जैसे शिवानी का सारा गुस्सा छू हो गया था। विक्रम ने कल डेट इसीलिए प्लान नहीं की थी ताकि वह आज शिवानी और अपनी सिक्योरिटी का ध्यान रखते हुए अरेंजमेंट करे, क्योंकि उसे दिन उसके और शिवानी के साथ जो भी हुआ उसके बाद विक्रम शिवानी को लेकर कोई रिस्क नहीं ले सकता था। विक्रम ने जैसे ही शिवानी को देखा उसके चेहरे पर एक मीठी सी मुस्कान आ गई, पर जब उसने नोटिस किया कि शिवानी ने उसकी दी हुई ड्रेस की बजाय एक रॉयल ब्लू और येलो कॉम्बिनेशन का सूट पहना है। ये देखकर विक्रम को थोड़ा बुरा तो लगा, पर फिर उसने अपने मन को ये कहकर समझा लिया कि शिवानी आ गई, यही काफ़ी है, वरना जितना वह मुझसे नाराज रहती है उसका आना ही इम्पॉसिबल था। विक्रम में आगे बढ़कर शिवानी का हाथ थामा और उसे अपने साथ गार्डन के बीचों बीच ले आया, जहां एक टेबल को चेयर सेट के साथ कपल के लिए ब्यूटीफुल डेकोरेट किया गया था। विक्रम ने सबसे पहले शिवानी के लिए चेयर पुल की और उसे कंफर्टेबली बिठाने के बाद खुद सामने वाली चेयर पर बैठ गया। मुझे लगा था तुम आओगी नहीं, पर तुम मेरे लिए यहाँ आई, मुझे अच्छा लगा, विक्रम ने स्वीट जेस्चर फॉलो करते हुए शिवानी से कहा। नहीं, वह तुमने ही कहा था ना कि हम एक दूसरे को जानते नहीं है और क्योंकि हमारी शादी होने वाली है तो एक दूसरे को जानना तो पड़ेगा ना, बस इसीलिए शिवानी ने बहुत ही सिंपल वे में कहा। तुम्हें मेरी दी हुई ड्रेस पसंद नहीं आई शिवानी, तुमने वह क्यों नहीं पहनी? विक्रम ने क्यूरियोसिटी के साथ शिवानी की तरफ देखते हुए पूछा। तो तुम मुझे उसे ड्रेस में देखना चाहते थे? शिवानी ने विक्रम की तरफ देखते हुए सार्कास्टिक वे में चेहरे पर स्माइल लिए हुए पूछा। ऑफकोर्स, तभी तो मैं तुम्हारे लिए वो ली थी, तुम उसे दिन वाइन रेड सूट में बहुत प्यारी लग रही थी ना, तो मैं तुम्हारे लिए उस कलर में कुछ चूज करना चाहता था। पता है मुझे वह सेलेक्ट करने में पूरे थ्री घंटे लगे थे, पर तुम वह पहन कर ही नहीं आई, इसका मतलब तुम्हें वह पसंद नहीं आई, विक्रम ने उदासी भरे स्वर में कहा। अब तो शिवानी टेबल पर अपने हाथ पटकते हुए खड़ी हुई। विक्रम भी उसका यह एक्शन देखकर खड़ा हो गया। शिवानी ने विक्रम का कॉलर पकड़ा और उसे अपनी तरफ खींचते हुए कहा, ओह रियली विक्रम, तुम चाहते थे कि मैं तुम्हारे सामने वह ड्रेस पहनकर आऊं तो भूलो मत, हमारी शादी होने वाली है, अभी तक हुई नहीं है जो तुम मुझे ऐसे कपड़ों में देखना चाहते हो और अपनी वाइफ को लेकर तुम्हारी सोच कितनी घटिया है। अगर तुमने मुझे उस तरह के कपड़े पहनकर आने के लिए कहा भी था तो तुम्हें मुझे लेने के लिए खुद आना चाहिए था, ना कि अपने ड्राइवर को भेजना चाहिए था। और उस तरह के कपड़े छी तुम चाहते थे कि तुम्हारे ड्राइवर के सामने। एक बात बताओ, तुम मुझसे खुद शादी करना चाहते हो या अपने ड्राइवर से मेरी शादी करवाना चाहते हो? ये सब क्या है शिवानी? मैं जानता हूँ कि तुम मुझसे प्यार नहीं करती बल्कि नफरत करती हो, पर मैं तो तुमसे प्यार करता हूँ, कम से कम उसे बात की तो रिस्पेक्ट करो। प्यार से पहली बार तुम्हारे लिए कुछ पसंद किया था, पर तुम्हें ना किसी की फीलिंग्स की कदर ही नहीं है, विक्रम ने गुस्से से कहा और शिवानी के हाथ अपनी कॉलर से अलग कर दिए। विक्रम का यह एटीट्यूड देखकर तो अब शिवानी चुप नहीं रहने वाली थी। उसने तुरंत अपने पर्स से विक्रम की दी हुई ड्रेस निकाली जो कि एक बिकिनी सेट का अपर थी और उसे विक्रम के गले में टाई की तरह डालते हुए बोली, तो तुम्हारी फीलिंग्स की कदर करने के लिए मैं ये पहनकर आती, अरे इससे बड़े कपड़े तो मैं अपने कपड़ों के अंदर पहन लेती हूँ विक्रम, और तुम चाहते थे कि मैं ये नाम मात्र के कपड़े पहनकर तुम्हारा ड्राइवर के साथ आ जाऊं, पक्का तुम मुझसे शादी करना चाहते हो, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे इस तरह का गिफ्ट देने की। कहते हुए शिवानी ने उस बिकनी सेट का बॉटम भी विक्रम के हाथ में थमा दिया। अपने गिफ्ट की जगह बिकिनी सेट देखते ही विक्रम के चेहरे पर हवाइयां उड़ गई थी। उसने तुरंत बिकिनी सेट की बॉटम जिसमें नाम मात्र का कपड़ा और डोरी थी ऐसी फेंका जैसे उसने अपने हाथ में सांप पकड़ रखा हो और अपर सेट को अपने गले से निकलते हुए टेबल पर रखते हुए शिवानी को समझाने लगा कि उसने बिकिनी नहीं खरीदी थी, उसने कुछ और खरीदा था। हो सकता है कि मॉल की तरफ से उसकी पैकेजिंग में कुछ मिसिंग हो, पर शिवानी विक्रम की एक बात सुनने को तैयार नहीं थी तो विक्रम ने मॉल में कॉल करके कंफर्म किया कि उसे वह साड़ी नहीं रिसीव हुई है जो कि उसने पसंद की थी। चेक करने के बाद माल वालों ने भी एक्सेप्ट कर लिया कि गलती उनकी तरफ से हुई है और वह अगले दिन तक विक्रम की सिलेक्ट की हुई साड़ी भिजवा देंगे। शिवानी के सामने अपना कैरेक्टर पूरी तरह से क्लियर करने के बाद विक्रम की सांस में सांस आई, पर शिवानी को भी अब वही ड्रेस चाहिए थी जो विक्रम ने उसके लिए पसंद की थी, पर एक छोटी सी गड़बड़ के कारण उसे वह गिफ्ट नहीं मिला जो विक्रम ने उसके लिए पसंद किया था। शिवानी को ये बात बुरी लग रही थी और वो अब गुस्से में वापस जा रही थी। आज विक्रम में भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि वह आगे बढ़कर शिवानी को रोक ले, क्योंकि जब भी बेचारा कुछ अच्छा करने जाता शिवानी के सामने हर बार उसका पोपट ही हो जाता था। आज कितने दिल से उसने शिवानी के लिए ये रोमांटिक डेट अरेंज की थी कि उसके साथ थोड़ा वक्त बताएगा, पर सेल्समैन की वजह से सब कुछ गड़बड़ हो गया था। शिवानी उदास थी और वापस जा रही थी, पर उसका मन कह रहा था कि शायद विक्रम उसे रोक ले, पर शिवानी के गिफ्ट में साड़ी की जगह बिकिनी देखकर विक्रम शर्म और गुस्से से अपनी चेयर पर बैठ गया था। शिवानी ने एक बार पलटकर विक्रम की तरफ देखा जो अपसेट सा खाली आसमान की तरफ देखे जा रहा था। शिवानी समझ गई कि विक्रम आज उसे नहीं रोकेगा तो वह तेज कदमों से वापस आई। उसने अपना हैंडबैग टेबल पर रखा और विक्रम की गोद में बैठते हुए बोली, मैं वापस जा रही हूँ तो रोक नहीं सकते थे, पहले मेरे लिए साड़ी की जगह बिकिनी ले आए और अब मुझे मनाने की बजाय खुद मुंह फुला कर बैठे हो। देखो मैं कह रही हूँ कि मुझे अभी के अभी रोक लो, वरना मैं तुम्हारी जगह राहुल से ही शादी कर लूंगी। शिवानी के राहुल से शादी करने की बात पर विक्रम गुस्से से तमतमाते हुए बोला, राहुल से शादी करने के सपने अब छोड़ दो शिवानी, अब तुम्हारा सपना और हकीकत दोनों में हूँ। और एक बात बताओ, तुम अभी इस वक्त मेरी गोद में बैठी हो और कितना रोकूं तुम्हें, एक तो पहले से ही हमारे बीच कुछ भी ठीक नहीं है, ऊपर से तुम बात बात पर राहुल का नाम ले लेती हो। विक्रम को राहुल से जेलस होता देखकर शिवानी को मन ही मन हंसी आ रही थी, क्योंकि राहुल से तो उसकी शादी कभी फिक्स ही नहीं हुई थी। फिर उसने अपनी हँसी कंट्रोल करते हुए कहा, अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हारे सामने कभी राहुल का नाम न लूं तो आज की यह डेट जिस पर तुमने मुझे बुलाया है उतनी ही सरप्राइजिंग होनी चाहिए जितना तुमने कमिटमेंट किया था, वरना तुम्हारे बुलाने पर दोबारा नहीं आऊंगी। अरे मैं गुस्से में जा रही थी पर तुम तो मुझे रोक सकते थे ना, एक तो पहले मेरे लिए साड़ी की जगह बिकिनी से ले आए और जब मैं गुस्सा होकर जा रही हूँ तो खुद मुझसे भी बड़ा मुंह फुलाकर बैठ गए। यह नहीं कि मुझे मना लो, चुपचाप मुझे मनाओ, नहीं तो तुमसे शादी नहीं करूंगी, शिवानी ने मुंह फुलाते हुए कहा। अब तो तुम्हें मनाने के लिए जान भी हाजिर है और आज की यह डेट तुम्हारे लिए इतनी स्पेशल होगी कि तुम इसे सारी जिंदगी याद रखोगी। विक्रम ने शिवानी के बालों को उसके कान के पीछे करते हुए रोमांटिक वे में कहा और फिर उसके माथे पर हाथ रखकर चेक करते हुए बोला, तुम्हारी तबीयत तो ठीक लग रही है, तो फिर कहीं दिमाग तो। कहते हुए विक्रम के चेहरे पर एक स्माइल थी। क्या मतलब है मेरा दिमाग, तुम मुझे पागल कहना चाहते हो? शिवानी ने नाराजगी भरे स्वर में विक्रम की तरफ देखते हुए कहा। नहीं पागल तो नहीं कहना चाहता तुम्हें, क्योंकि हरकतें तो तुम्हारी पहले वाली ही हैं मुझसे झगड़ा करने वाली, पर कम से कम आज तुम झगड़े में भी बात शुरू कर रही हो, वरना हर बार तो मैं बात करता हूँ और तुम बात खत्म करके चली जाती हो। कहते हुए विक्रम ने शिवानी के माथे पर किस कर लिया और विक्रम शिवानी के गाल पर किस करने ही वाला था कि शिवानी ने उसके होठों पर हाथ रखकर उसे पीछे करते हुए कहा, मेरे यहाँ आने और रुकने का यह मतलब नहीं है कि तुम मेरा फायदा उठाने की कोशिश करो, वैसे भी तुम्हारी मुझे बिकिनी गिफ्ट करने वाली बात में भूली नहीं हूँ। कहते हुए शिवानी विक्रम की गोद से उठकर सामने वाली चेयर पर बैठ गई। विक्रम ने अपने माथे पर हाथ मारकर पछताते हुए कहा, शिट यार, अगर तुम्हें की नहीं करता तो तुम अभी मेरी गोद में बैठी होती। अब चलो एक गलती कर दी है, पर एक ही डेट में दूसरी गलती नहीं करना चाहता। कहते हुए विक्रम ने शिवानी की तरफ एक एनवलप बढ़ाया और बोला, इसमें तुम्हारे लिए कुछ है। शिवानी मन ही मन सोच रही थी कि गिफ्ट बॉक्स तो समझ में आता है, लेकिन एनवलप में क्या देना चाहता है उसे विक्रम, कहीं लव लेटर तो नहीं, पर वह तो इस समय विक्रम के सामने ही बैठी है, तो फिर लव लेटर देने की क्या जरूरत है। सोते हुए शिवानी ने वह एनवलप उठाया और खोलकर देखा तो उसमें शिवानी के लिए एमबीए एडमिशन फॉर्म था, जो देखकर शिवानी हैरान होते हुए बोली, यह सब क्या है विक्रम, मैं इस कॉलेज में एडमिशन नहीं ले सकती। पर क्यों शिवानी, तुम तो हमेशा से यही करना चाहती थी, इंटरेस्ट में मैं तुम्हें यह इसलिए नहीं दे रहा हूँ कि हमारी शादी हो रही है, बल्कि यह मैं तुम्हें पहले दिन से देना चाहता था जब मुझे पता चला कि मेरी वजह से तुम्हारा करियर स्पॉइल हुआ, पर तब तुम पर मेरा कोई हक नहीं था, लेकिन अब है। विक्रम ने शिवानी की तरफ देखते हुए कहा और फिर उसके हाथ में हाथ रखते हुए बोला, शिवानी अगर कोई और बात है तो तुम मुझे बता सकती हो। पर शिवानी इस एडमिशन को रिजेक्ट करने की एक्चुअल वजह विक्रम को नहीं बताना चाहती थी, लेकिन विक्रम के बहुत फोर्स करने पर उसने कहा, विक्रम, मैं यहाँ की फीस अफोर्ड नहीं कर सकती और इसीलिए मैं इस कॉलेज में एडमिशन नहीं ले सकती, पर तुम्हें कुछ भी अफोर्ड नहीं करना है यार, मैं हूं ना, मैं सब कुछ मैनेज कर लूंगा, तुम्हें बस अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना है। कहते हुए विक्रम ने शिवानी का हाथ अपने दोनों हाथों में पकड़ लिया और विश्वास के साथ उसकी आंखों में देखने लगा। पर मैं तुमसे इतना बड़ा एहसान नहीं ले सकती जस्ट because हमारी शादी हो रही है या फिर तुम रिच हो इसलिए। शिवानी ने विक्रम की तरफ देखते हुए कहा। विक्रम समझ गया कि शिवानी उसके इस एफर्ट को फेवर समझ रही है तो वह शिवानी का हाथ छोड़ते हुए अपनी चेयर से उठा और शिवानी की चेयर के पीछे जाकर शिवानी को होल्ड करके अपना चेहरा उसके चेहरे के नजदीक लाकर उसके गाल को अपने गाल से रब करते हुए बोला, और तुमसे किसने कहा कि मैं तुम पर एहसान कर रहा हूँ, ये तो मेरा फ्यूचर इन्वेस्टमेंट है मेरी वाइफ पर, आखिर तुम ज्यादा पढ़ लिख लोगी तो मेरा ही तो फायदा होगा और याद रहे तुम पर मेरे इन्वेस्टमेंट का वन रुपी बर्बाद नहीं होना चाहिए। बस एक बार तुम्हारा एडमिशन हो जाए उसके बाद तुम्हारी पढ़ाई लिखाई में कोई ढील नहीं होनी चाहिए। पर मेरे पढ़ने से तुम्हारा फायदा कैसे, मैं कुछ समझी नहीं विक्रम, शिवानी ने अपना सर खुजाते हुए कहा। इसीलिए तो चाह रहा हूँ तुम अच्छे से पढ़ लिख जाओ ताकि तुम्हें मेरी बातें तो समझ आए। अब देखो अगर तुम एमबीए कर लोगी तो तुम्हारी नॉलेज और बढ़ेगी, तुम्हें जब अच्छी मिलेगी तो सैलरी तो ले देकर मेरे पास ही आएगी ना, और तब ये जो तुम्हारी फीस के पैसे में पे कर रहा हूँ तुम चुका देना, तुम्हारा एजुकेशन और अच्छा होने से तुम हमारी कंपनी को और भी प्रॉफिट में लेकर जा सकती हो। विक्रम ने शिवानी के करीब आते हुए अपनी बात बहुत ही असरदार लहजे में कही थी। उसका लहजा इतना असरदार था कि जो शिवानी लोगों के कान पकड़कर उनसे अपनी बात मनवा लेती थी वह अभी चुपचाप विक्रम की बातों से कन्विंस हो गई थी। शिवानी को अपनी बात मानता देख विक्रम ने उसे अपनी बाहों में उठाया और गार्डन के दूसरे हिस्से में ले गया जो कि एक पूल एरिया था और उसके पास एक बड़ा सा झूला लगा था। विक्रम ने शिवानी को झूले पर बिठाया और धीरे धीरे उसे झूलाने लगा और इस एरिया की डेकोरेशन और व्यू देखकर शिवानी अपनी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा सरप्राइज हो रही थी। शिवानी ने विक्रम को अपने बगल में बैठने के लिए इशारा किया और उससे बातें करने लगी। शिवानी विक्रम को जानने के लिए जो थोड़े बहुत एफर्ट्स भी लग रही थी विक्रम के लिए तो वह भी बहुत थे, क्योंकि कहाँ तो शिवानी उसके एक भी शब्द बोलने पर उसका सर फोड़ने के लिए तैयार रहती थी, पर आज कम से कम वह उसकी बातें सुन रही है और उससे बातें कर भी रही है। विक्रम ये भी जानता था कि अब पहले ही मुहूर्त में उन दोनों की शादी हो जाएगी तो उसे अब शिवानी को खोने का डर भी नहीं था, इसलिए अब वह शिवानी के साथ पहले की तरह डेस्परेट बिहेव नहीं करता था। विक्रम ने शिवानी का हाथ अपने हाथ में लेते हुए कहा, वैसे एक बात बताओ शिवानी, जहां तक मैं जानता हूँ पहले तो तुम्हें मुझसे बात करना तक पसंद नहीं था, तो फिर विद्युत भाई जब तुम्हारे घर हमारी शादी की बात करने आए तो तुमने शादी के लिए हाँ क्यों की थी और तुमने अपने घर वालों को कैसे मनाया?
सच बता दूंगी तो तुम्हें बुरा लगेगा, शिवानी ने विक्रम की तरफ कॉन्फिडेंस से देखते हुए कहा। पर विक्रम ने अपना दिल मजबूत करते हुए कहा, तुम बता दो, अब तो वैसे भी हमारी शादी होने वाली है, थोड़ा बहुत बुरा लग भी गया तो क्या फर्क पड़ेगा। वह उसे दिन जब मैं रेस्टोरेंट में जब तुमने मुझे मिहिर भाई के साथ देखा और मुझे जबरदस्ती अपनी कार में लेकर आए तो जब तुम मुझे किस कर रहे थे तो पापा ने हमें देख लिया था और उन्हें लगा कि हमारे बीच कुछ चल रहा है, तो जब तुमने मेरे घर रिश्ता भिजवाया इसीलिए पापा ने एक बार में एक्सेप्ट कर लिया मुझे, तो उसे दिन भी तुम पर बहुत गुस्सा आ रहा था, मैं एक्सेप्ट नहीं करती, लेकिन पापा ने गुस्से से कहा कि मुझे तुमसे शादी करनी ही होगी वरना वह मुझे कोई रिश्ता नहीं रखेंगे। शिवानी ने रुकते रुकाते विक्रम को पूरी बात बता दी थी। शिवानी की बातें सुनकर विक्रम को बहुत बुरा लगा कि एक बार फिर से उसकी वजह से शिवानी की लाइफ में उथल पुथल मच गई है और यह भी कि इस रिश्ते के लिए शिवानी ने हाँ नहीं की थी। दूसरी तरफ महेंद्र वर्मा और सारिका लंदन पहुंचकर अपने एक विला में शिफ्ट हो चुके थे। दोनों को ही अचानक अपनी जिंदगी में आया इतना बड़ा बदलाव रास नहीं आ रहा था। अगर विद्युत ने डेडलाइन ना दी होती और उन दोनों की मजबूरी ना होती तो वह कभी यहाँ नहीं आते। सारिका अपने कमरे की बालकनी में खड़ी गुस्से और बेचैनी से खाली आसमान की तरफ देखे जा रही थी और खुद से बोली, विद्युत और विक्रम, तुम दोनों ने मेरे पापा की जो हालात की है, जो कुछ भी तुम दोनों ने हमारे साथ किया है, मैं उसे कभी नहीं भूलूंगी और ना ही तुम दोनों को भूलने दूंगी। मैं जल्द ही वापस आऊंगी पूरी तैयार पूरी तैयारी के साथ अपनी इस बेइज्जती और हार का बदला मैं तुम दोनों से जरूर लूंगी। अगर तुम दोनों भाइयों का साथ ही तुम दोनों की ताकत है तो मैं तुम दोनों को ही अलग कर दूंगी, ऐसी दरार डालूंगी तुम दोनों भाइयों के बीच की उसे तुम तो क्या तुम्हारा पूरा खानदान मिलकर भी नहीं भर पाएगा। जो बेइज्जती तुम दोनों ने मेरी और मेरे पापा की की है उसे सारिका वर्मा कभी नहीं भूलेगी। मैं वापस आऊंगी और जरूर आऊंगी और इतनी ताकतवर बनकर आऊंगी कि तुम दोनों चाहकर भी ना तो मुझे जीत पाओगे और ना ही मुझे भूल पाओगे। लेकिन अभी मुझे सिर्फ अपने डैड को संभालना है और खुद को तुम दोनों का सामना करने के लिए तैयार करना है। आसमान की तरफ देखते हुए सारिका बोले जा रही थी पर उसकी आंखें इस समय आग उगल रही थी। दूसरी तरफ डिनर के बाद विद्युत धारा अपने कमरे में थे, विधान भी उनके पास ही था। जैसे ही विधान सो गया तो विद्युत ने रीता को बुलाया और वह विधान को लेकर चली गई। विनीता जी के कहने पर आज ही धारा ने विधान का सारा शेड्यूल रीता को बता दिया था ताकि विधान को रीता के साथ धारा की अब्सेंस में कभी कोई प्रॉब्लम ना हो। विधान के जाते ही विद्युत में धारा को अपनी तरफ खींचा और उसे अपनी बाहों में भर के किस करने लगा, पर धारा ने उसे छूटते हुए कहा, ये सब क्या है विद्युत, अभी सुबह सुबह ही तो आपने कहते हुए धारा पलट कर जाने लगी, पर विद्युत ने उसकी कमर पर हाथ डालते हुए उसे खुद से सटा लिया और दूसरे हाथ से उसकी कमर पर चिकोटी काटते हुए बोला, तो तुम्हें क्या लगता है अगर सुबह रोमांस कर लिया तो रात को नहीं कर सकता क्या मैं?
तुम्हें इतना कमज़ोर लगता हूँ, लगता है आज तुम्हें अपनी ताकत और स्टेमिना दिखाना ही पड़ेगा। कहते हुए विद्युत धारा को बिस्तर पर धक्का देकर अपनी शर्ट उतारते हुए उसके ऊपर आने लगा, पर धारा ने उसे रोककर अपनी आंखें बंद करते हुए कहा, नहीं नहीं, मुझे आप पर पूरा भरोसा है, आप आप बहुत ताकतवर है, ये तो मैं बहुत कमज़ोर हूँ, हल्की फुल्की सी मैं थक जाती हूँ, वरना आपकी ताकत और स्टेमिना तो गजब है। हाँ तो अब मुझे अपनी ताकत और स्टेमिना दिखाने दो। विद्युत ने धारा का हाथ उसकी आंखों पर से हटाते हुए पर धारा अपनी पलकें झुकाते हुए मासूमियत भरे अंदाज में बोली, पर मैंने ये भी तो कहा कि मैं थक गई हूँ और मैं कमज़ोर हूँ। कोई बात नहीं, तुम्हारा ये पति अभी तुम्हारी सारी थकान दूर कर देगा, तुम बस चुपचाप लेटी रहो और मुझे महसूस करो, तुम्हें कुछ करना ही नहीं है, जो करूँगा मैं करूँगा। विद्युत ने चेहरे पर शरारत भरी मुस्कान लिए हुए कहा और उसके हाथ जैसे धारा के पूरे शरीर का नाप लेने लगे और विद्युत धारा के होठों पर होंठ रखते हुए अपने कपड़े हटाने लगा। पर धारा को घबराहट हो रही थी क्योंकि अभी वह थका हुआ महसूस कर रही थी और विद्युत के करीब नहीं जाना चाहती थी, पर विद्युत की तो जैसे था सारी थकान ही धारा के करीब आकर मिटने वाली थी। गुस्से वाले विद्युत को तो धारा जैसे तैसे कंट्रोल कर भी लेती थी, पर यह रोमांटिक विद्युत धारा के बस का नहीं था, वह तो जैसे तैसे धारा को अपनी बातों में लपेट ही लेता था। और अभी भी वही हुआ, धारा भी विद्युत के किस में उसका साथ देने लगी, जो महसूस करते हुए विद्युत के चेहरे पर एक शरारती स्माइल आ गई और विद्युत के होंठ धारा के गले और क्लीवेज पर चलने लगे। उसके हाथ भी बराबरी से अपना काम करने पर लगे हुए थे और अब धारा भी आउट ऑफ कंट्रोल होते हुए आहें भरने लगी थी। धारा का एक हाथ विद्युत के बालों पर और दूसरा उसके कंधे पर चल रहा था। जैसे ही विद्युत को महसूस हुआ कि धारा उसके साथ पूरी तरह से इन्वॉल्व हो चुकी है, विद्युत रुका और धारा की तरफ देखते हुए बोला, क्या हुआ, तुम तो बहुत थक गई थी ना, कमजोरी लग रही थी तुम्हें, फिर अचानक से तुम मेरा साथ कैसे देने लगी, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम भी मेरे करीब आने के लिए उतनी ही डेस्परेट हो जितना कि मैं तुम्हारे करीब आने के लिए। विद्युत ने अपनी आंखें विंग करते हुए सवालिया लहजे में कहा और क्यूरियोसिटी से धारा की तरफ देखने लगा। विद्युत का ये सवाल सुनकर धारा शर्म से मेरी जा रही थी, क्योंकि कहाँ पहले वह विद्युत को करीब आने पर मना कर रही थी और अब खुद विद्युत का साथ एंजॉय करने लगी थी। विद्युत उसकी हिचकिचाहट को समझ गया और धारा के होठों पर एक लाइट किस करते हुए बोला, कोई बात नहीं, मैं समझ गया कि मेरा चाम ही कुछ ऐसा है कि लड़कियां चाहकर भी मुझे अवॉइड नहीं कर पाती, तुम तो फिर भी मेरी बीवी हो, तुम्हें तो मेरा अलग ही रूप देखने को मिल रहा है। विद्युत का बस इतना ही कहना था कि धारा की तो जैसे तन बदन में आग लग गई। वह गुस्से से विद्युत की तरफ देखते हुए बोली, क्या मतलब लड़कियां तुम्हें चाह कर भी अवॉइड नहीं कर पाती, कितनी लड़कियों के साथ रिलेशनशिप में रह चुके हो तुम, बताओ, सही सही जवाब देना, कहीं ऐसा तो नहीं कि इस एक्सीडेंटल शादी में मुझे कोई सेकंड हैंड हस्बैंड मिल गया है या फिर उससे भी पुराना, कितनी लड़कियों के साथ जिस्मानी रिश्ते रह चुके हैं तुम्हारे। अब विद्युत का मन अपना ही कर पीटने का हो रहा था कि कहाँ उसने अपनी बड़ाई करने के चक्कर में इतना रोमांटिक मोमेंट स्पॉइल कर दिया। अब उसकी गुस्सैल बीवी रोमांस तो करने नहीं देगी और जब तक उसे उसके सवालों का जवाब नहीं मिल जाएगा तब तक वह विद्युत को खुद को हाथ भी लगाने नहीं देगी। धारा ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा तुम समझ रही हो और अगर कुछ होता भी तो वह पास्ट होता और पास्ट तो सबका होता है, पर मेरा यकीन मानो विद्युत सिचुएशन को नॉर्मलाइज करने के लिए कहा। मेरा कोई पास्ट नहीं है, इसीलिए जो मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर है उसका भी कोई पास्ट नहीं होना चाहिए यहाँ। मैं तुम्हारी इतनी बड़ी गलती के बावजूद सब कुछ भूलकर तुम्हारा प्रेजेंट बिहेवियर देखते हुए तुम्हारे साथ अपना रिलेशनशिप सही करने में लगी हुई हूँ और तुम हो कि अभी तक पास्ट में ही अटके हुए हो रहो अपने पास्ट के साथ गुस्से से कहते हुए धारा ने विद्युत को अपने ऊपर से हटाया और लाइट जलाकर जल्दी जल्दी कपड़े पहनने लगी। अरे पर क्या हुआ, तुम कपड़े क्यों पहन रही हो, इतनी सी बात पर घर छोड़कर जाने की क्या जरूरत है, विद्युत ने धारा को समझाते हुए कहा। मैं घर छोड़कर क्यों जाऊंगी भला, ताकि तुम मेरा बच्चा भी रख लो और अपनी पास्ट वाली के साथ रहना शुरू कर दो। वैसे भी माँ और पापा जी ने मुझसे कहा है कि मुझे यहाँ कभी भी अकेला फील करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वह दोनों हमेशा मेरे साथ है और यह भी कि यह घर जितना तुम्हारा है उतना मेरा भी। मैं ज़रा सा गुस्सा क्या हुई, तुम तो मेरे घर छोड़कर जाने के सपने देखने लगे, अभी अकल ठिकाने लगती हूँ तुम्हारी, कहते हुए धारा ने अपने कपड़े ठीक किए और अपना मोबाइल लेकर कमरे से जाने लगी। विद्युत जल्दी जल्दी बेड से उठा और धारा को बैक हग करके रोकने की कोशिश करते हुए बोला, धारा तुम मिसअंडरस्टैंड कर रही हो, मुझे बात करने का मौका तो दो। मौका कैसा मौका चाहिए, अभी अभी तुमने कहा कि लड़कियां तुम्हें अवॉइड नहीं कर पाती, इसका मतलब तुम लड़कियों को सेड्यूस करते हो, बहुत शौक है ना तुम्हें लड़कियों को सेड्यूस करने का, छोड़ो मुझे पता नहीं कौन कौन सी बीमारी लेकर घूम रहे हो। धारा ने विद्युत पर गुस्सा करते हुए उसे छूटने की कोशिश करते हुए कहा। अब इसमें बीमारी वाली बात कहाँ से आ गई, विद्युत में हैरान होते हुए कहा और तभी उसका ध्यान गया कि धारा किस बारे में बात कर रही है और धारा का गुस्सा देखकर वह समझ भी गया था कि धारा अब उसकी एक नहीं सुनेगी। तो विद्युत ने धारा पर गुस्सा करके उसे डराने की कोशिश करते हुए कहा, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरी बात टालोगी, तुम्हें अपनी जिंदगी में प्रायोरिटी क्या दी, तुम मुझे ही आंखें दिखाने लगी। हाँ दिखाई तुम्हें आंखें, तुम्हें आंखें दिखाने की हिम्मत धारा खन्ना ने भले कभी ना की हो पर धारा विद्युत शेखावत जरूर कर सकती है और अगर मुझे जबरदस्ती हाथ लगाने की कोशिश की तो चिल्ला चिल्ला कर सारे घर को इकट्ठा कर दूंगी, तुम रहो अपनी पास्ट वाली के साथ और तुम्हारी वजह से मुझे जो प्रेजेंट और फ्यूचर मिला है उसे भी तुम्हारे पास भेज रही हूँ। जब रात भर उसकी तीमारदारी करोगे तो बुद्धि ठिकाने लग जाएगी कि एक लड़की को सेड्यूस करने या उसके साथ सोने से क्या क्या हो सकता है, कहते हुए धारा ने खुद को विद्युत से छुड़ाया और तमतमाती हुई कमरे से बाहर चली गई। विद्युत ने भी जल्दी जल्दी अपने कपड़े पहने ताकि देख सके कि धारा कहाँ गई है, लेकिन इससे पहले कि वह कमरे से बाहर जाता कमरे का दरवाज़ा नॉक करके रीता अंदर आई, जिसने विधान को गोद लिया हुआ था। उसने विधान को बिस्तर पर लिटाया तो विद्युत में थोड़ा हैरान होते हुए पूछा, ये सब क्या है रीता, तुम विधान को यहाँ क्यों लेकर आई हो? वह धारा मैम ने कहा है कि विधान बाबा आज यही सोएँगे और और कहते हुए रीता परेशान होकर इधर उधर देखने लगे। उसे समझ में नहीं आ रहा था कि वह आगे की बात विद्युत से कैसे कहे और उसकी चुप्पी देखते हुए विद्युत में तेज आवाज में कहा, और क्या और क्या कहा तुम्हारी धारा मैम ने? तो रीता ने विद्युत की तरफ एक लेटर बढ़ा दिया और विधान का कुछ सामान कमरे में रखते हुए चुपचाप वहां से चली गई। विद्युत शेखावत, बहुत शौक है ना तुम्हें लड़कियों को सेड्यूस करने और उनके साथ वक्त गुजारने का। एक बार ऐसे ही तुमने मेरे साथ गुस्से में वक्त गुजारा था, गुस्से में ही सही पर तुमने अपना टाइम का इन्वेस्टमेंट तो किया था। तुम्हारे उस इन्वेस्टमेंट से मुझे जो प्रॉफिट हुआ है उसे तुम्हारे पास भेज रही हूँ। रात भर जाग जाग कर इसका ख्याल रखोगे तब तुम्हें समझ में आएगा कि किसी लड़की के साथ वक्त बिताने से क्या क्या हो सकता है। और हाँ, अगर सुबह मेरे बच्चे की जरा सी भी तबीयत खराब होगी तो मैं समझ जाऊंगी कि तुमने मेरे बच्चे का ठीक से ख्याल नहीं रखा, जो तुम्हारे लिए और हमारे रिश्ते के लिए बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। फ्रॉम धारा विद्युत शेखावत। जैसे जैसे विद्युत लेटर पढ़ता जा रहा था उसके होश उड़ते जा रहे थे। ऐसा नहीं था कि विद्युत किसी की धमकी से डर जाने वाला इंसान था, पर अभी उसे धमकी देने वाली उसकी खुद की बीवी थी और अब तो वह धारा को शिवानी या उसकी फैमिली के नाम पर भी नहीं धमका सकता था, क्योंकि जैसे ही यह बात विक्रम को पता चलेगी वह बखेड़ा खड़ा कर देगा। इतनी तो वह शिवानी खन्ना भी खतरनाक नहीं थी जिससे बदला लेने में निकला था। इस धारा ने तो मेरी बैंड बजा रखी है, लेकिन खैर इसका मैं बिगाड़ भी क्या सकता हूँ, विद्युत ने खुद से कहा। पर उसकी इस आवाज से नींद में सुकून से सोया हुआ विधान जाग चुका था और उसने रोना शुरू कर दिया था। विद्युत ने उसे ठीक से चेक किया तो पता चला विधान ने अपने कपड़े गीले कर दिए थे, इसलिए वह रो रहा था। विद्युत ने उसके कपड़े चेंज करके और उसे बोतल से दूध पिलाकर जैसे पैसे सुला दिया। पर धारा आज रात भर रीता के कमरे में ही सोई रही, पता नहीं क्यों पर उसे विद्युत के मुंह से किसी और लड़की का नाम सुनकर भी अच्छा नहीं लग रहा था। हालांकि अब उसने विद्युत से डरना छोड़ दिया था, क्योंकि वह जानती थी कि विद्युत कहीं ना कहीं अपना और उसका रिश्ता ठीक करने में लगा हुआ है और उससे प्यार भी करता है, तो इसीलिए अब वह धारा या उसकी फैमिली को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा। पर दूसरी तरफ विद्युत आज रात भर नहीं सो पाया था, क्योंकि विधान ने पूरी रात जाग जाग कर उसके होश ठिकाने लगा दिए थे। विद्युत की तो पूरी रात जैसे विधान को दूध पिलाने और सुसु पोटी साफ करने में ही बीत गई थी।
सुबह के फोर ओ क्लॉक करीब विधान सोया था और उसके सोने के थोड़ी देर बाद ही विद्युत भी सो गया। विद्युत की नींद सुबह तब खुली जब उसे अपने हाथ में कुछ महसूस हुआ। उसने आंखें खोलकर देखा तो विधान अपने छोटे छोटे हाथों से विद्युत का हाथ पकड़े उसकी उंगली चूस रहा था। जैसे ही उसने विद्युत को जागते देखा वह जोर से खुश होते हुए हंसा और उसकी यह बिना दांतों वाली मासूम सी मुस्कुराहट देखकर विद्युत तो जैसे अपनी रात भर की सारी थकान और गुस्सा भूल गया था। विधान फिर से दूध पाने की उम्मीद में विद्युत की उंगली चूसने लगा था और उसके नन्हे नन्हे हाथों की पकड़ विद्युत पर इतनी तेज थी जैसे उसने सच में दूध की बोतल पकड़ रखी हो। विद्युत ने कुक को कॉल करके विधान के लिए दूध मंगवाया। उसने जैसे ही दूध की बोतल विधान के मुंह से लगाई, विधान ने बोतल होल्ड करते हुए दूध पीना शुरू कर दिया था और वह एक तक विद्युत की तरफ ही देखे जा रहा था। विद्युत में भले ही अब तक विधान को अपने पास रखने के लिए बहुत कुछ किया था, जिसमें धारा से झगड़ा से लेकर ब्लैकमेलिंग तक सब कुछ था। उसने विधान पर पैसे तो बहुत लुटाए थे, पर विधान के साथ इतने दिनों में वक्त नहीं बिताया था। पर अब उसकी जिंदगी का वह समय शुरू हो चुका था जब उसने धारा के साथ वक्त बिताना भी शुरू कर दिया था और आज वह विधान के साथ पहली बार वक्त बिता रहा था और उसे यह एहसास हुआ कि वह तो सिर्फ विधान पर पैसे लुटाता आया है, पर उसके नन्हे से बच्चे की क्यूट सी स्माइल उसके पैसों से कहीं ज्यादा बढ़कर है। विधान की तरफ देखते हुए विद्युत मन ही मन सोचने लगा कि क्या होता अगर वह अपनी दुश्मनी में कभी यह पता करने की कोशिश ही नहीं करता कि धारा कौन है, तो शायद आज उसकी जिंदगी में धारा और विधान दोनों नहीं होते। अगर धारा को सही समय पर विद्युत नहीं ढूंढ पाता तो विधान आज बिना पिता के पल रहा होता। विद्युत अपने डरावने ख्यालों से तब बाहर आया जब उसके बच्चे ने उसके हाथ से खेलना शुरू कर दिया। विधान की क्यूट क्यूट हरकतें देखकर हमेशा गुस्से में रहने वाला विद्युत भी उसे गोद में लेकर खिलाने लगा था। करीब वन घंटे बाद धारा कमरे में आई तो उसने देखा कि विद्युत गहरी नींद में है और उसने विधान को अपने सीने पर सुला रखा है। हालांकि विद्युत का चेहरा बता रहा था कि वह रात भर नहीं सोया है और विधान का चेहरा भी यह बता रहा था कि रात भर उसे कोई तकलीफ नहीं हुई है, जो देखकर धारा के चेहरे पर एक मीठी सी मुस्कान आ गई। वह समझ गई थी कि वह विद्युत को जो एहसास दिलाना चाहती थी वह विद्युत को हो चुका है। धारा दबे पाँव उन दोनों की नींद डिस्टर्ब किए बगैर वॉशरूम की तरफ चली गई। चार दिन बाद आज विक्रम और शिवानी की शादी का दिन था। उन दोनों की शादी केवल फैमिली मेंबर्स के बीच ही होनी थी, इसीलिए ये शादी विद्युत के फार्म हाउस में हो रही थी। आज पूरे फार्म हाउस उसको बहुत ही ब्यूटीफुल डेकोरेट किया गया था और साथ ही साथ सिक्योरिटी के सारे इंतजाम टाइट थे। विद्युत, धारा और विधान तीनों ने मैचिंग कपड़े पहने थे। मजेंटा और गोल्ड कॉम्बिनेशन में विद्युत ने शेरवानी पहनी हुई थी तो धारा ने मजेंटा और गोल्ड कॉम्बिनेशन का लहंगा और विद्युत की ही शेरवानी का स्मॉल ड्यूप विधान को पहनाया गया था और तीनों एक परफेक्ट फैमिली लग रहे थे। विद्युत की नज़र तो जैसे धारा से हटने का नाम ही नहीं ले रही थी क्योंकि पिछले चार दिनों में धारा ने उसे सिर्फ काम काम की ही बात की थी और वह अब भी विद्युत से मुंह फुलाए हुए थी और वह शादी की तैयारी में विनीता जी और नीलिमा जी की मदद कर रही थी। मिसेज धारा विद्युत शेखावत जितना रूठना है रूठ लो, बट I promise Vikram और शिवानी की शादी के बाद तुम्हें अपना गुस्सा छोड़ना होगा। वैसे मुंह फुलाने के बाद भी तुम बहुत क्यूट लगती हो, धारा की तरफ देखते हुए विद्युत में मन ही मन कहा। विद्युत में इस समय विधान को अपनी गोद में ले रखा था। रेहान भी आज शादी में ट्रेडिशनल वेयर में था, पर उसका सारा फोकस सिक्योरिटी मैनेजमेंट में था और ऊपर के कमरे में ब्यूटिशियन शिवानी को रेडी कर रही थी। शिवानी आज बहुत ही खूबसूरत लग रही थी और विक्रम के बारे में धारा से थोड़ा बहुत जान लेने के बाद और विक्रम से खुद मिलने के बाद इस शादी को लेकर शिवानी के चेहरे पर खुशी भी झलक रही थी। विक्रम जो कि गोल्डन और रेड शेरवानी में मंडप में बैठा कब से शिवानी के आने का और उसे एक झलक देखने का बेसब्री से इंतजार कर रहा था और धारा बार बार उसे शिवानी का नाम ले लेकर टीज कर रही थी। धारा को जैसे ही पता चला कि शिवानी तैयार हो गई है, वह ऊपर की तरफ गई और जल्द ही शिवानी को अपने साथ लेकर नीचे आने लगी। विक्रम की नज़र जैसे ही शिवानी पर पड़ी, वह तो जैसे सांस लेना ही भूल गया हो। रेड और गोल्डन कलर के लहंगे में शिवानी कहर ढा रही थी। विक्रम तो जैसे शिवानी से नज़र हटाने को ही तैयार नहीं था। तभी विद्युत में विक्रम के पास आकर उसके कान में कहा, भाई थोड़ा इधर उधर भी देख ले, और भी लोग खड़े हैं, या फिर आंखों से देख देख कर ही सुहागरात मना लेगा। विद्युत का यह मजाक किया ताना सुनकर जैसे विक्रम होश में आया और मुस्कुराते हुए इधर उधर देखने लगा। धारा में शिवानी को लाकर विक्रम के बगल में बिठा दिया और पंडित जी ने शादी के मंत्र और विधि शुरू करवा दिए थे। हालांकि शिवेंद्र जी इस शादी से बहुत ज्यादा खुश नहीं थे, लेकिन उनकी नज़र में जब उनकी बेटी का विक्रम से अफेयर चल ही रहा था और वह दोनों इस कदर एक दूसरे में इन्वॉल्व थे कि उन्होंने पब्लिक प्लेस का भी ख्याल नहीं रखा था, तो ऐसे में उन दोनों की शादी करवा देना ही बेहतर था। शादी ऑलमोस्ट संपन्न हो चुकी थी और वहां मौजूद सभी लोग खुश थे, स्पेशली विक्रम के तो चेहरे से खुशी टपक रही थी। पर रेहान कुछ टेंशन में लग रहा था। वह विद्युत के पास आया और उसने उसे सारा सच बताया और इससे पहले कि विद्युत कुछ रिएक्ट करता वहां एक आवाज गूंज चुकी थी, mister Vikram Shekhawat you are under arrest. यह आवाज सुनते ही सबकी नज़र घर के में दरवाजे पर गई, जहां शहर के एसपी अपने पूरे महकमे के साथ खड़े थे। घर वालों को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर हो क्या रहा है, पर तभी विद्युत ने आगे बढ़ते हुए कहा, सर आप ऐसे बिना किसी सबूत के विक्रम को अरेस्ट नहीं कर सकते। आप सही कह रहे हैं मिस्टर विद्युत शेखावत, पर कानून में आपसे ज्यादा जानता हूँ। I am sorry to say but mister Vikram Shekhawat के खिलाफ हमारे पास सबूत और अरेस्ट वारंट दोनों है, कहते हुए एसपी ने अपने साथ आए सब इंस्पेक्टर को इशारा किया तो उसने अरेस्ट वारंट विद्युत की तरफ बढ़ा दिया।
इन पेपर्स को पढ़कर विद्युत समझ चुका था कि अभी के अभी वह विक्रम के लिए कुछ नहीं कर पाएगा क्योंकि कानून से खुलकर वह सामने से लड़ाई ले नहीं सकता। उसने तुरंत कुछ कॉल्स किए ताकि वह अभी के लिए किसी तरह से विक्रम की गिरफ्तारी रुकवा पाए। विक्रम ने आकर विद्युत के हाथ से पेपर ले लिए और उसने भी पढ़ा तो उसके पैरों तले जैसे जमीन खिसक गई। पर विद्युत ने सिचुएशन को संभालने की कोशिश करते हुए कहा, सर क्या आप ये गिरफ्तारी थोड़े दिन के लिए रोक नहीं सकते ताकि मैं अपने भाई की बेगुनाही के कुछ सबूत इकट्ठे कर सकूं और वैसे भी मेरे भाई की आज ही शादी हुई है। तुम्हारे भाई ने मुझे छोड़कर किसी और से शादी कर ली, इसीलिए तो ये सारा तमाशा हो रहा है। विद्युत शेखावत कहते हुए एक लड़की एटीट्यूड से टिकटॉक वॉक करती हुई अंदर आई और उसे लड़की को अपने सामने देखकर विद्युत और विक्रम दोनों का ही चेहरा गुस्से से लाल पीला पड़ चुका था और दोनों ने एक साथ कहा, शिवानी खन्ना तुम यहाँ। शिवानी खन्ना ये नाम सुनकर धारा और शिवानी भी दोनों समझ चुकी थी कि यह वही शिवानी है जिसने विक्रम पर रेप का इल्जाम लगाया था और इसी शिवानी से बदला लेने के चक्कर में विद्युत धारा की लाइफ में आया और शादी वाले दिन ही विक्रम की गिरफ्तारी की बात सुनकर तो जैसे अभी अभी शादी हुई शिवानी के सारे अरमान टूट गए थे। वह धम्म से जमीन पर बैठ गई। शिवानी एटीट्यूड से चलती हुई विक्रम के पास आई और उसके तरफ देखते हुए बोली, क्या लगा था तुम्हें विक्रम शेखावत, मेरा रेप करके तुम बच जाओगे और खुशी खुशी किसी और लड़की से शादी करके नई जिंदगी की शुरुआत करोगे, तो तुम बहुत गलत सोच रहे हो। तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद की है और मैं अब तुम्हारी जिंदगी बर्बाद करूंगी। कहते हुए शिवानी के चेहरे पर शातिर स्माइल थी, पर विक्रम के चेहरे के मुस्कुराहट तो जैसे शिवानी खन्ना के आते ही कहीं गायब हो गई थी। अब विक्रम की शिवानी, जो कि अभी अभी मिसेज शिवानी विक्रम शेखावत बनी है, जिसने विक्रम पर अभी थोड़ा थोड़ा भरोसा करना शुरू ही किया था, क्या वह विक्रम पर फिर से भरोसा कर पाएगी, यह सोच सोच कर विक्रम परेशान था। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।